जय हिंद, नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आज की इस एक और नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC MTS के एडमिट कार्ड को लेकर के। यहाँ पे SSC MTS के एडमिट कार्ड डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुके हैं। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारा एक नया चैनल आ चुका है, जहाँ पर जब भी कोई न्यू वैकेंसी आती है उसकी अपडेट सबसे पहले दी जाती है। तो उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जाइए आप उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे एडमिट कार्ड की, यानी कि आप अपना एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने के लिए आपको एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है। एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाने के बाद आपको एडमिट कार्ड वाले ऑप्शन पर जाना होगा। जैसे ही आप एडमिट कार्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, इसके बाद आपके सामने रीजन वाइज सभी वेबसाइट ओपन हो जाएंगी। अब यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि ये सभी जो वेबसाइट है वो रीजन वाइज वेबसाइट हैं। अब यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा कि आपका जो रीजन है, यानी कि आपका जो स्टेट है वो किस रीजन के अंतर्गत आता है। अब जैसा कि यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे जो साउथर्न रीजन तमिलनाडु चेन्नई का रीजन है, यहाँ पे जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा multitasking non technical staff and havildar examination 2021। यहाँ पे दोस्तों आपको नाउ द एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे दोस्तों आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देना है। रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के बाद अब यहाँ पे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद अब यहाँ पे now the status of your application पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्या है कि आपके सामने आपका एप्लीकेशन स्टेटस जो है आ जाएगा। यहीं से आप अपना एडमिट कार्ड भी डाउनलोड कर पाएंगे, लेकिन अभी केवल एप्लीकेशन स्टेटस ही आया है। एप्लीकेशन स्टेटस से आपको आपकी exam date, exam shift, exam city ये सब कुछ देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों ये थी SSC MTS के एडमिट कार्ड को लेकर के एक बहुत बड़ी अपडेट। इसके अलावा अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.